tomato ketchup या सॉस तो मैक्सिमम लोगों को पसंद होता है। पकौड़े हो या चीले, पास्ता हो या बर्गर, सबके साथ केचप का स्वाद बहुत अच्छा लगता है। ख़ास तौर से बच्चों का तो मनपसंद होता है। लेकिन बाज़ार का tomato ketchup अच्छा भी नहीं होता है और कितना महँगा भी तो मिलता है। तो चलिए बनाते हैं आज घर पर एकदम सस्ता वाला और अच्छा वाला tomato sauce या केचप की recipe. नमस्ते इंडिया, मैं हूँ Shalini and welcome back to Shalini kitchen. तो मैंने यहाँ पे एक kg टमाटर लिया है। टमाटर एकदम पके होने चाहिए, लाल होना चाहिए, हो सके तो थोड़ा सा घुला हुआ होना चाहिए। टमाटर को अच्छे से धो लेना है, प्रेशर कुकर में रखना है, एक कप पानी डालेंगे और ढक्कन लगा के तीन सीटी तक पकने देंगे। पहली सीटी हाई फ्लेम पे लगाएँगे, दूसरा और तीसरी सीटी लो मीडियम फ्लेम पे लगाएँगे। तीन सीटी में टमाटर अच्छे से पक जाएगा, तब हम इसका प्रेशर निकाल लेंगे और कुकर थोड़ा सा ठंडा हो जाएगा, तब हम इस टमाटर को किसी बड़े बर्तन में निकाल के अच्छे से इसको ठंडा कर लेंगे। तो ठंडा करने के लिए आप चाहे तो फ़ैन के नीचे भी रख सकते हैं, तो जल्दी ठंडा हो जाएगा। जब टमाटर अच्छे से ठंडा हो जाएगा तब हम इसको पीस लेंगे। तो पीसते टाइम ध्यान दीजिएगा, गर्म टमाटर बिल्कुल मत पीसिएगा, वरना जार का ढक्कन खुल जाएगा और पूरा किचन केचप केचप हो जाएगा। तो सारा टमाटर मैंने पीस लिया है और ये हमारा टमाटर का प्यूरी बन के तैयार हो गया है। अब हम एक बर्तन लेंगे और उस पर एक बड़ा सा छन्नी लगाएँगे और इस सारे टमाटर की प्यूरी को अच्छे से छान लेंगे। इसका बीज और छिलका हमें अलग कर लेना है। तो इस तरह टमाटर की प्यूरी को छन्नी में डालेंगे और किसी चम्मच की हेल्प से गोल गोल घुमा के इसको अच्छे से छान लेंगे। लास्ट में टमाटर का छिलका और बीज बचेगा तो इसको आप फेंक दीजिएगा, किसी और खाने के इस्तेमाल में बिल्कुल मत करिएगा, क्योंकि जो टमाटर का छिलका और बीज होता है वो जल्दी डाइजेस्ट नहीं होता है, वो कहीं ना कहीं जाके अगर रुक जाएगा तो वो पथरी का रीज़न बनता है। तो इसी तरह बाकी टमाटर प्यूरी को भी हम अच्छे से छान लेंगे। कभी भी tomato ketchup या सॉस बनाने के लिए टमाटर को हमेशा लाल और एकदम घुला हुआ होना चाहिए, तभी इसका टेक्सचर और कलर एकदम बाजार जैसा बन के तैयार होगा। तो सारे टमाटर की प्यूरी को हमने अच्छे से छान लिया है। अब इसको हम पकाएंगे। तो उसके लिए एक कढ़ाई में इसको डाल देना है। तो डालते टाइम थोड़ा ध्यान दीजिएगा, ये छिटकने लगता है तो थोड़ा डालते टाइम संभल के डालिएगा। अब इस टमाटर की प्यूरी को चार से पाँच मिनट के लिए लो मीडियम फ्लेम पर पकाएंगे और इसको लगातार चलाते रहेंगे। पाँच मिनट बाद इसका पानी थोड़ा सा जल के ख़त्म हो जाएगा और ये गाढ़ा होने लगेगा। जब ये गाढ़ा होने लगेगा तब इसमें हम एक छोटी चम्मच काश्मीरी lal mirch powder डालेंगे, आधी छोटी चम्मच नमक डालेंगे, दो बड़े चम्मच white vinegar डालेंगे और दो बड़े चम्मच इमली की प्यूरी डालेंगे। तो इमली की प्यूरी इसमें ऑप्शनल है, आप चाहें तो स्किप भी कर सकते हैं, लेकिन इसको डालने से सॉस का जो टेस्ट है वो काफ़ी अच्छा आएगा। उसके बाद 200 ग्राम चीनी डालेंगे और अच्छे से मिलाएंगे और इसको लगातार चलाते रहेंगे। दो से तीन मिनट और पकने के बाद ये हमारा tomato ketchup बन के तैयार हो जाएगा। अब किसी बड़े चम्मच या प्लेट में थोड़ा सा सॉस लेके हम देखेंगे, अगर किनारे पे थोड़ा भी पानी रुका रहेगा तो हमें सॉस को थोड़ा और पकाना होगा, नहीं तो ये हमारा tomato ketchup एकदम अच्छे से बन के तैयार हो गया है।
तो इस तरह आप भी घर पर आसान तरीके से और झटपट एकदम बाज़ार जैसा tomato sauce या केचप बना के तैयार कर सकते हैं। और इसे बनाना भी कितना आसान है कि कोई भी बना लेगा। आजकल तो टमाटर दस रुपये किलो मिल रहे हैं, तो आप भी जल्दी से बना के रख लीजिए। आप इसे एक बार बना के किसी एयर टाइट कंटेनर में रख के एक महीने तक के लिए फ्रिज में स्टोर कर सकते हैं। अगर आज की रेसिपी पसंद आई हो तो video के नीचे लाइक का बटन दबाएँ और Shalini's Kitchen को subscribe करके बेल बटन दबा के ऑल पे क्लिक करिए। Thank you.